Hello everyone, welcome back to my channel and मैं हूं दीपा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो हर गर्भवती महिला के मन में ये बात चल रही होती है कि उनका बेबी ठीक है या नहीं, उनकी डिलीवरी नॉर्मल होगी या सिजेरियन होगी, मेरी pregnancy में कहीं कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है, मैं अपनी pregnancy में कोई कमी तो नहीं कर रही हूँ। पहले ही मंथ से प्रेग्नेंट महिला ये सोचने लगती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अपनी pregnancy में आप ऐसे कौन से काम कर सकते हैं जिनसे आपकी डिलीवरी नॉर्मल तरीके से होगी और डिलीवरी स्वस्थ होगी। दोस्तों, बहुत सी ऐसी बातें होती हैं जिनका ध्यान प्रेग्नेंट महिला अगर नहीं रखती है तो उन्हें सिजेरियन डिलीवरी करानी पड़ती है। Normal delivery में माँ को बहुत जल्दी रिकवरी हो जाती है, बेबी को संभालने के लिए वो बहुत जल्दी रिकवर हो जाती है, लेकिन अगर वही सिजेरियन डिलीवरी होती है तो माँ को टाइम लगता है, उनकी रिकवरी लेट होती है, जिससे वो खुद को संभालने में या बेबी को संभालने में थोड़ा असहज महसूस कर सकती हैं। इसलिए Normal delivery बहुत ही अच्छी होती है किसी भी प्रेग्नेंट महिला के लिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बताई गई बातों को अगर आप ध्यान में रखते हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं आपकी Normal delivery की और आपकी pregnancy भी स्वस्थ रहेगी। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें जिससे आप वीडियो का पूरा फायदा उठा पाए। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक भी करें। खुद को स्वस्थ रखें और हेल्दी खाना खाएं। दोस्तों, जब आप pregnancy में खुद को स्वस्थ रखने की कोशिश करते हैं और हेल्दी खाना खाते हैं तो इससे आप और आपका बेबी दोनों ही स्वस्थ रहते हैं और स्वस्थ pregnancy होती है। Normal delivery के चांसेस भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं अगर आपको आयरन की कमी नहीं होती है। दोस्तों, भूख लगने पर केवल भूख को शांत करने की कोशिश ना करें, कोशिश ये करें कि आप जो खा रहे हैं वो संपूर्ण पोषक तत्वों से युक्त आहार हो, कोई भी पोषण आपको मिल रहा हो, आप में खून की कमी ना होने पाए। खून की कमी के कारण भी बहुत ज़्यादा देखा गया है कि Normal delivery संभव नहीं हो पाती है। तो आप कोशिश करें कि आयरन युक्त भोजन लें, जैसे कि पालक, हरी पत्तेदार सब्जियां, फ्रूट्स, पानी वाले फल। अगर pregnancy के शुरुआती समय से ही आप इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हैं तो आपकी pregnancy स्वस्थ होती है। अगला है पानी कम मात्रा में ना पिएं। दोस्तों, अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो कोशिश करें कि दिन में 8 से 10 ग्लास पानी आप ज़रूर पिएं। अगर आप पानी सही मात्रा में पीती हैं तो आप हाइड्रेट रहती हैं। अगर आप उचित मात्रा में पानी लेती हैं तो आपकी बॉडी में और बेबी में डिहाइड्रेशन नहीं होने पाती है और बेबी हमेशा स्वस्थ रहता है। इस कारण से आपकी Normal delivery के चांसेस और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। दोस्तों, अगला है तनाव या चिंता ना करें। दोस्तों, अक्सर pregnancy के समय महिलाएं तनाव या चिंता करने लगती हैं, उनमें हार्मोनल चेंजेस आने लगते हैं जिनके कारण उन्हें और भी ज़्यादा चिंता होने लगती है। बस आपको pregnancy में अपने इमोशनल को कंट्रोल करना है, बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ को लेकर चिंतित नहीं होना है। अपनी हॉबीज़ पे ध्यान दें जिससे आप चिंता से मुक्त हो पाएंगी।
अगला है मॉर्निंग वॉक या टहलना। दोस्तों, आपको pregnancy में वॉक ज़रूर करना है। आप ये इवनिंग में भी कर सकते हैं या फिर मॉर्निंग में भी कर सकते हैं। इससे आपकी बॉडी एक्टिव रहेगी, आपका पेल्विक मसल्स भी एक्टिव रहेगा, लचीला रहेगा। इसके कारण आपकी नॉर्मल डिलीवरी में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। दोस्तों, बात करेंगे कुछ ऐसी चीज़ों की जो pregnancy के लास्ट मंथ में आपको लेनी चाहिए। इससे आपके cervix का मुंह जल्दी खुलता है, आप में कॉन्स्ट्रक्शन स्टार्ट होते हैं और आपकी नॉर्मल डिलीवरी की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। उनमें से एक है केला। दोस्तों, बहुत सी महिलाओं में देखा गया है कि pregnancy के लास्ट मंथ में उन्हें पोटेशियम की कमी हो जाती है, जिसके कारण उन्हें नॉर्मल डिलीवरी में प्रॉब्लम होती है। लेकिन अगर आप अपनी pregnancy में केले का सेवन करते हैं तो इसमें पोटेशियम भरपूर मात्रा में होती है और आपको इन सारी परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता है। अगला है अनानास। दोस्तों, आपको pregnancy में अनानास खाने से मना किया जाता है। अनानास खाने की इजाज़त आपको नहीं होती है, लेकिन pregnancy के लास्ट मंथ में आप अनानास खा सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, आपको ध्यान ये रखना है कि पका हुआ अनानास आपको नहीं लेना है, कच्चा अनानास लेना है। ये आपके यूट्रस को सॉफ्ट कर देता है, जिससे लेबर पेन जल्दी शुरू हो जाता है। इसके अलावा आप तिल के लड्डू ले सकते हैं या फिर अजवाइन के लड्डू भी ले सकते हैं। ये दोनों ही लड्डू तासीर में गर्म होते हैं। ध्यान रहे ये गुड़ से बने हुए हों, शक्कर से ना बने हुए हों। इनकी गर्म तासीर आपके यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन पैदा कर देती है। तो फ्रेंड्स, pregnancy के लास्ट मंथ में आपको गर्म तासीर वाली चीज़ों को लेना है। इससे आपको नॉर्मल डिलीवरी में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। ये यूट्रस को लचीला बनाएगा, इसे सॉफ्ट बनाएगा। तो उम्मीद है फ्रेंड्स, वीडियो में बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी, यूजफुल लगी होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही pregnancy, डिलीवरी, बेबी केयर से रिलेटेड जानकारी के लिए हमारे channel Deepa Soni dot com को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।